Yes students, we are doing worksheet 5 and we had done till question number 2. So today we are going to start with the question number 3. So on Friday I explained to you that how to find out the factors. Okay, आपको बेटे फैक्टर्स के बारे में बताया था मैंने, ठीक है, कि किस तरह से हमें फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं। तो एक दो क्वेश्चंस जब मैं आपको करवाऊंगी तो आपको रिकॉल हो जाएगा कि फैक्टर हमें किस तरह से फाइंड आउट करने हैं। यही लिखा है ना यहाँ पे, write all the factors of the following numbers. तो जो भी नंबर आपको गिवन है इनके आपने क्या करने हैं, फैक्टर निकालने हैं। और फैक्टर क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया था पहले, ट्वेल्व के अगर आपको फैक्टर निकालने हैं यानी कि जो ट्वेल्व है वो कितने नंबर के टेबल पे आ रहा है, कौन कौन से टेबल पे आ रहा है, वो सभी टेबल्स जि, जितने भी ऐसे नंबर है जिनमें भी ट्वेल्व आ रहा है वो नंबर आपने लिखने हैं, वो क्या हो जाएंगे, फैक्टर हो जाएंगे ट्वेल्व के। तो इसको बेटर समझने के लिए नोटबुक में देखिए how to find out the factor of the following numbers. So see I am doing A part, ठीक है। ए पार्ट में बेटे ट्वेल्व आपको गिवन है और आपने क्या करना है, इसका फैक्टर निकालना है। तो बहुत ही इजी मेथड से आपको मैं बताऊंगी, ध्यान से इस वीडियो को देखेंगे कि किस तरह से हम फैक्टर फाइंड आउट करते हैं। जब भी बेटे आप फैक्टर निकालेंगे आपने स्टार्टिंग करनी है बहुत छोटे नंबर से, और आपको पता है सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या होता है, वन, ठीक है। वन के बाद हम कंटिन्यू करेंगे two three four like this, okay. तो अगर मैं इसको वन से स्टार्ट कर रही हूं तो वन को किससे मल्टीप्लाई करूं कि वापस ट्वेल्व आए, ऑब्वियसली ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करूंगी तभी ट्वेल्व आएगा। तो एक फैक्टर हो गया इसका वन, क्लियर। यानी कि वन के टेबल पे भी तो ट्वेल्व जा रहा है ना, अगर वन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व आएगा। अगले नंबर की मैं बात करूंगी टू, ठीक है, वन के बाद टू आता है। अब आपने यहां पे बेटे ध्यान देना है, ये जो ट्वेल्व आपने लिखा है ना, इसको आप डिवाइड करेंगे इसके साथ। जो नेक्स्ट नंबर वन के बाद आपने लिखा है, ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे टू के साथ। अगर आप ट्वेल्व को टू से डिवाइड करते हो, you know that कि ट्वेल्व जो है टू के टेबल पे सिक्स पे जाता है, ठीक है। तो फिर हम क्या करेंगे, जो क्वोशंट होगा ना, इस तरह से मैं रफ में आपको दिखा देती हूँ डिवाइड करके, टू सिक्स ट्वेल्व रिमाइंडर जीरो, ये जो क्वोशंट है ना बेटे सिक्स आया है जो, आपने इससे मल्टीप्लाई करना है टू को, और कमाल की बात क्या है, वापस आपको क्या मिलेगा, ट्वेल्व मिलेगा, ठीक है। मल्टीप्लाई करके वापस ट्वेल्व मिलेगा, यहां पे आपको पूरे ट्वेल्व ही मिलेंगे। आपने जिससे भी मल्टीप्लाई करना है, प्रोडक्ट होने के बाद जो आपको आंसर मिल रहा है, यानी कि जो प्रोडक्ट मिल रहा है मल्टीप्लीकेशन के बाद, वो ट्वेल्व ही मिलेगा इन ईच केस। तो मेरे पास यहाँ पे कितने फैक्टर हो गए, थ्री फैक्टर, वन टू और ये वाला सिक्स, क्लियर। इसके बाद टू के बाद क्या आता है, थ्री।
अब फिर आपने यही करना है, ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड करना है। इस वाले को आप ये नीचे वाले से डिवाइड करते जाएँगे और फैक्टर बनाते जाएँगे। क्लियर? ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड करेंगे, ट्वेल्व जो है थ्री के टेबल पे फोर पे जाता है, ठीक है। ट्वेल्व जो है थ्री के टेबल पे वो जाता है बेटे फोर पे, ठीक है ना। तो फोर आपका क्या है, क्वोशंट है, तो आपने यहाँ पे क्वोशंट ही लिखना है। क्लियर? मल्टीप्लाई का साइन और भी आ, आपने क्या करना है, मल्टीप्लीकेशन करनी है क्वोशंट के साथ। तो three multiply by four again you will get twelve. तो मेरे पास ये दो फैक्टर्स और आ गए, पहले वन था, फिर टू फैक्टर बना, सिक्स बी, थ्री बी और अब फोर बी। ये सभी फैक्टर बनेंगे। ये जो बेटे क्रॉस में लिखे हुए हैं ना, सारे फैक्टर हैं, ट्वेल्व भी फैक्टर है, वो अभी आपको मैं एक्सप्लेन करूँगी कि किस तरह से ये सभी के सभी क्या है, फैक्टर हैं जो मल्टीप्लीकेशन में लिखे हुए हैं, ठीक है। अब इसके बाद हमें मूव करना है फोर पे, ठीक है। यहाँ पे हम फोर लिखेंगे, बट ऑलरेडी यहाँ पे फोर लिखा हुआ है ना, तो आप दोबारा नहीं लिखोगे, यानी कि इसके फैक्टर यहीं फिनिश हो गए। अगर नंबर बेटे रिपीट आने शुरू हो जाएँ, that means आपकी जो फैक्टराइजेशन है फिनिश हो गई है और इसको आपने यहीं तक ही लिखना है और इस तरह से आपने पेंसिल से यू बना देना है। इसका मतलब क्या है कि सारे के सारे क्या हैं, ये फैक्टर हैं। तो किस तरह से लिखेंगे इसको, फैक्टर्स ऑफ ट्वेल्व आर कौन से हैं, one two three four six twelve, सभी फैक्टर्स हैं। अगेन देखिए one two three four six twelve, तो यहाँ पे मैं लिखूँगी one comma two comma three comma four comma six comma twelve. Clear? और ये जो मैंने आपको डिवाइड करके दिखाया है ना, ये रफ पार्ट है आपका, ये सारा आपका रफ पार्ट रहेगा। क्लियर? इसी तरह से आपका बी पार्ट हो जाएगा। दोबारा देखिए और अच्छे से आपको क्लियर होएगा। अब इसके थर्टी टू के फैक्टर बनाने हैं। स्टार्टिंग वन से करेंगे, one multiply by thirty two you will get thirty two. One के बाद क्या आता है बेटा, टू आता है। थर्टी टू को टू से डिवाइड करो, क्या आएगा, what you will get, you will get sixteen. Clear? You will get sixteen. तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सिक्सटीन लिखेंगे और बीच में मल्टीप्लाई का साइन। टू मल्टीप्लाई बाय सिक्सटीन आपको वापस थर्टी टू मिलेगा, ठीक है ना। यहाँ पे बेटे वही नंबर आपका चलेगा जिसके आप फैक्टर निकाल रहे हो। इनको आपस में जब आप मल्टीप्लाई करवाओगे ना, वापस आपको थर्टी टू ही मिलेगा, ठीक है। तो इसको आप चेक भी करके देख सकते हो। अब अगेन आगे हम कौन सा नंबर लिखेंगे, थ्री। लेकिन लिखने से पहले आप ये देख लेना क्या ये थर्टी टू थ्री के टेबल पे डिवाइड होगा, नहीं होगा, तो इसको हम नहीं लिखेंगे, ठीक है, इसको नहीं लिखना। फोर, फोर तो डिवाइड कर देगा थर्टी टू को, यानी थर्टी टू जो है फोर के टेबल पे डिवाइड हो रहा है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे फोर। और इसको जब आप डिवाइड करोगे थर्टी टू को फोर से तो एट पे जाएगा, ठीक है ना। तो वो क्वेश्चन आपने यहाँ लिख दिया, four multiply by eight again thirty two.
ठीक है, जो एक नीचे वाला नंबर होता है ना बेटा थर्टी टू को आपने उससे डिवाइड करना है जो नीचे आपने लिखा है। क्लियर? अब अगला है नंबर फोर के बाद है फाइव, लेकिन फाइव जो है वो थर्टी टू को डिवाइड नहीं करेगा। उससे अगला देखें सिक्स, सिक्स भी डिवाइड नहीं करेगा। सेवन वो भी डिवाइड नहीं करेगा। एट, अब एट तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, यानी कि अब नंबर आपके रिपीट होने शुरू हो जाएँगे। That means आपकी फैक्टराइजेशन यही फिनिश हो गई। ठीक है ना, फाइव सिक्स सेवन ये तो जाता नहीं है, है ना, ये तो डिवाइड करेगा नहीं थर्टी टू को। That means उससे अगला नंबर है एट, तो एट तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो हमें दोबारा से लिखने की जरूरत नहीं है, यही हमारे फैक्टर हैं। और हमारे पास जो फैक्टर्स बनेंगे थर्टी टू के, तो आपने इस तरह से लिखना है, factors of thirty two are one two four eight sixteen thirty two, one two four eight sixteen thirty two. Clear? Likewise बेटे सारे क्वेश्चंस ऐसे ही हो जाएँगे। देखिए नोटबुक में how to do this questions. ठीक है, इसी तरह से आपने करने हैं। मैं I will tell you C part. C part में आपको गिवन है ट्वेंटी फोर, तो स्टार्टिंग वन से करनी है। One multiply by twenty eight you will get twenty eight. Clear? अब वन के बाद क्या है अगला नंबर टू, तो ट्वेंटी एट को बेटे आपने टू से डिवाइड करना है। तो ये आप रफ में भी चेक कर सकते हो डिवाइड करके, नहीं तो आप ऑरली कर सकते हो। टू वन जा टू एंड टू फोर जा एट, तो यहाँ पे वही आपने लिखना है, टू वन जा टू और टू फोर जा एट, है ना। फोर्टीन आपके पास एक क्वोशंट आया है, तो आप इसको रफ में चेक कर लेना कि ट्वेंटी एट को जब टू से डिवाइड करेंगे तो फोर्टीन आएगा, और आपस में इनको मल्टीप्लाई करवाना है और वापस आपको ट्वेंटी एट ही मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे बेटे सेम नंबर ही लिखे जाएँगे। क्लियर? अब अगला नंबर आता है थ्री। लिखने से पहले हमने ये देखना है क्या ट्वेंटी एट जो है वो थ्री के टेबल पे डिविजिबल है, डिवाइड हो रहा है, वो नहीं हो रहा है। ट्वेंटी सेवन जाता है थ्री के टेबल पे, ट्वेंटी एट नहीं जाता, उसको हम नहीं लिखेंगे। ठीक है, उसको हमने नहीं लिखना, अगले नंबर पे मूव करेंगे, उसको छोड़ दो, लीव it. Four, four divide करता है ट्वेंटी एट को सेवन पे, तो फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। उसके बाद हम फाइव पे चलेंगे, फाइव ट्वेंटी एट जो है वो नहीं जाता फाइव के टेबल पे। अगेन सिक्स पे जाएँगे, वो भी नहीं जाता। फिर सेवन पे जाएँगे तो सेवन तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, सेवन पे तो जाता है, सेवन फोर जा, लेकिन ये तो ऑलरेडी लिखा है ना बेटे, तो यहीं पे फैक्टराइजेशन हमारी फिनिश हो गई। और फैक्टर क्या बनेंगे ट्वेंटी एट के, one two four seven fourteen twenty eight. Clear? इसी तरह से नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे डी पार्ट है। डी पार्ट में आपको थर्टी फाइव गिवन है, तो one multiply by thirty five equals to thirty five. Starting one से करनी है आपने ऑलवेज, तो एक फैक्टर तो आपका वन हो गया। उसके बाद बेटे ये ऑड नंबर है ना, लास्ट में फाइव लिखा हुआ है, तो ये टू के टेबल पे तो डिवाइड होगा नहीं, तो हमने टू को नहीं लिखना।
उसके बाद थ्री, थ्री के टेबल पे भी थर्टी फाइव नहीं जाता, फोर के टेबल पे भी नहीं जाता, लेकिन फाइव के टेबल पे जाता है, इसलिए हम फाइव को यहाँ लिखेंगे और थर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे, वी विल गेट सेवन। आपने यहाँ पे क्वोशेंट लिखना है, this is seven, three, five multiply by seven you will get thirty five. और इस तरह से पेंसिल से ही यू बनाना है। इसका मतलब क्या है कि जो भी आप ये लिख रहे हो ना बेटे फैक्टर, ये सारे के सारे जो हैं फैक्टर हैं, सभी के सभी आपने यहाँ लिखने हैं। One five seven thirty five, ठीक है, one five seven thirty five. Likewise आपका E part, F part same as it is हो जाएगा, ठीक है। And I will send you the PDF of this page and you have to do part G and part H, okay. तो आज के लिए इतना ही बेटा, और इसको हम फर्दर कंटिन्यू करेंगे कल। Tomorrow we will do the next questions.